जब विकास की बात आती है तो केवल कागजों में दिखाई देता है। फिलहाल Jind के विजयनगर में मौजूद है मेरे सहयोगी को कहूँगा कि एक बार यहाँ पर दिखाया जाए किस प्रकार विकास की गंगा यहाँ पर लगातार बह रही है। सीवरेज
दो साल से एमसी बहका रहे हैं, हम गली बनावांगे, सीवर करवावांगे, फलाना करावांगे, लाइटा तक यहाँ दे नहीं रहे। इस अंधेरे में अंधेरे में यहाँ इस पानी में हमने लिकड़ना मुश्किल हो रहा है, वो इस दिन में सांस लेना मुश्किल हो रहा है।
क्या देखें पब्लिक की जब अपनी ड्यूटी है नहीं वे जो उनकी होनी चाहिए वो नहीं निभा रहे, नहीं कर रहे, तो पब्लिक की क्या सुनेंगे। अगर थोड़ी बहुत जो सुनाई कर ली, दो बे मीडिया आ ली है, कर ली तो ठीक है ना, यहाँ का हम ऐसा करांगे बिल्कुल ही गाला न पाड़ के न सीवरेजा न पाड़ के न ऐसा कर देंगे, यहाँ कोई वोट मांगने नहीं आएगा।
नमस्कार, मैं अमनदीप पिलानिया और आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। जब विकास की बात आती है तो केवल कागजों में दिखाई देता है। सरकार कह सकते हैं कि चुनाव के समय विकास की बातें करती है कि हमने इतने साल में इतना विकास करवाया। अभी फ़िलहाल हम Jind की विजयनगर कॉलोनी में मौजूद हैं। यहाँ पर आपको दिखाएंगे किस प्रकार Jind में विकास हुआ है। लगातार 10 साल से हरियाणा में भाजपा की सरकार है। Jind से भी भाजपा के विधायक हैं, Jind से जो चेयरमैन हैं मौके के वो भी भाजपा के हैं। और विकास की बात करें तो विकास की गंगा यहाँ पर बह रही है। फिलहाल Jind के विजयनगर में मौजूद है मेरे सहयोगी को कहूँगा कि एक बार यहाँ पर दिखाया जाए किस प्रकार विकास की गंगा यहाँ पर लगातार बह रही है। सीवरेज व्यवस्था की जो यहाँ पर आप हालात देखेंगे तो यहाँ पर सीवरेज लीकेज हो जाती है और पानी ही पानी यहाँ पर गलियों में है। फिलहाल हम बात कर सकते हैं बारिश को भी दो तीन दिन पहले हुई थी यहाँ पर बारिश, और बारिश ना होने के कारण भी यहाँ पर वैसे भी ऐसे ही हालात रहते हैं। सीवरेज लीकेज की व्यवस्था यहाँ पर सरकार ने बनाई हुई है। वैसे तो साफ़ सफाई होनी चाहिए, लेकिन व्यवस्था इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पर मौके पर समय पर साफ़ सफाई नहीं होती, या कह सकते हैं इन कॉलोनी वालों का जो ख्याल रखना चाहिए सरकार और प्रशासन ने, वो ख्याल नहीं रखा जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं सीवरेज यहाँ पर लीक हो रहा है। आम जनता को काफ़ी परेशानियों का सामना यहाँ पर करना पड़ रहा है। सीवरेज के हालात देख सकते हैं, यहाँ पर लीकेज यहाँ पर सीवरेज हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं चारों तरफ पानी ही पानी यहाँ पर आपको दिखाई देगा।
सीवरेज वो भी वो भी वो भी
कॉलोनी वालों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सभी कॉलोनी वासी यहाँ पर मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे हम क्या कुछ समस्या और कितने लंबे समय से यह समस्या यहाँ पर बनी हुई है और किन किन से ये मिले हैं कॉलोनी वाले। सर, यहाँ पर जो बनी हुई है समस्या, कितना समय हो चुका है और कहाँ कहाँ आप अभी तक गए हैं?
समस्या तो करीब दो साल से है ये, उससे पहले समस्या नहीं थी। और रही इसकी कंप्लेंट करने की बात, डीसी साहब से हम मिल लिए, एमएलए साहब से हम मिल लिए, चेयरमैन से हम मिल लिए, एसडीओ एक्शन जेई हमने कोई नहीं छोड़ा।
एमसी का भी, एमसी तो हमारे दोनों ऐसे हैं, वो कहते हैं कि हमारा एरिया नहीं है, वोट लेने के लिए तो हमारा एरिया है, बाकी वोट काम करने के लिए कोई नहीं है। दो साल से एमसी बेकारे हैं, हम गली बनावांगे, सीवर करवावांगे, फलाना करावांगे, लाइटा तक यहाँ दे नहीं रहे। इस अंधेरे में, अंधेरे में यहाँ इस पानी में हमने लकड़ना मुश्किल हो रहा है, वो ये दिन में सांस लेना मुश्किल हो रहा। अब ये मच्छर देख लो, मच्छर दिखाओ, अब ये मच्छर डेंगू हो गया, अब ये पब्लिक यहाँ रहेगी, ये कहाँ जाएंगे?
एक बार मच्छर से बीमारियां भी।
मच्छर से बीमारियाँ फैलेंगी, वो वैसे भी बीमारियाँ फैलने लग रही। कोई अफसर अधिकारी कोई नहीं सुन रहा, बस ये आश्वासन दे देते हैं अभी हो जाएगा, अभी जाएंगे, अभी करेंगे, करता कोई नहीं।
आप कह रहे हैं कि लाइट की व्यवस्था भी यहाँ पे है नहीं,
कम लाइट की भी पूरी व्यवस्था नहीं है। ग्रीवेंसेस कमेटी में मैं दरखास्त दे आया, डीसी का मैं दरखास्त दे आया, एक्शन का मैं दे आया, एमएलए साहब आड़े मौके पर आके देख के चले गए, झूठे आश्वासन देवे हैं और अपना गोली देकर चलते बने।
लेकिन सरकार तो कह दी कि चहुमुखी विकास हुआ Jind में,
मैंने वो सरकार का यो देख लो फिर क्या कर रखा है, यो तो आपके सामने है, हमारे सामने भी है, ये तो देख लो, कोई अफसर अधिकारी आके देख लो मौके पर आके, मौके पर देखो, ये पानी की अपनी खुद कर रहे हैं, हम खुद कर रहे हैं पानी निकालने की, दे पाइप जो आप खुद खड्डे में काट रहे हैं, ये तो करते हैं कुछ को नहीं।
जो पानी निकालने की जो व्यवस्था है एक आ... अच्छा,
सरकार नाम की चीज़ है। रही बात न्यू, एक एक घर का बिल बनाकर भेज दे हैं, बिल पहले और जो है काम बाद में। काम के विधायक भी आ लिया, विधायक भी आ लिया, विधायक या मौके पर दो तीन बार आ लिया, एक बार नहीं आया, पर झूठे आश्वासन देवा है।
विधायक विधायक जी आए यहाँ पे मौके पर?
और जयराम जी की आगे वोटा की मांगने की डिमांड करते हैं, वोट नहीं बता कैसे देंगे हम, क्या सर, किस काम के लिए देंगे वोट, हमारा काम ही नहीं कर रहे कोई।
विधायक जी आप सुन सकते हैं किस प्रकार कॉलोनी वासी यहाँ पर परेशान है। विजयनगर की ये आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं। यहाँ पर सीवरेज व्यवस्था के कारण परेशानियों का सामना करना है, लाइट की व्यवस्था अच्छे से नहीं है और साफ तौर पर कहना है कि आपने समस्या का समाधान नहीं करवाया। आपसे मिले भी हैं, यहाँ पर आप आए भी हैं, तो आप कह रहे हैं कि लाइट नहीं है, लेकिन सरकार कहती है जो हरियाणा के अट्ठावन सौ सत्तर गाँव हैं उनमें चौबीस घंटे बिजली आती है, तो शहर है,
शहर में रात को लाइट या इन खंभे पर कोई ट्यूब टैब नहीं है, एक दो ट्यूब जला है, एक आधी नहीं जला है बस, बाकी देख अब एक बार ट्यूब जल रही है दिन में भी, बाकी और कोई नहीं जल रही, देख लो ये सारी बने खंभे ट्यूब है।
क्या कुछ कहना है? यहाँ पर इतना पानी पानी है, बच्चे खेलते होंगे।
बेटा स्कूल है और स्कूल में समस्याएं हैं, पेरेंट्स आ रहे हैं डेली, बोल रहे हैं कि बीमारी होगी, आप क्यों नहीं समाधान करते हो? हमारे हाथ में तो नहीं है समाधान करना। कंप्लेंट ये जैसे भाई साहब ने बताया कि ये सारी जगह कंप्लेंट करके आ चुके, हमने भी डीसी साहब को स्कूल की तरफ से बाकायदा मेल डाली है कि आप इस समस्या को जानो, क्योंकि बच्चे बीमार हो जाएंगे, बाहर नहीं निकाल सकते, बच्चों के पैर लग के जाते हैं, कीचड़ अंदर जाता है, पेरेंट्स उनको देख भी रहे हैं। अब उस समस्या का समाधान हम अपने भी आप पे कैसे करें?
हमने कॉलोनी वासियों को इकट्ठा करके बोलना भी चाहा कि भाई चलो पैसे इकट्ठे कर लेते, कुछ परमानेंट समाधान हो तो, लेकिन परमानेंट तो नहीं निकल पा रहा।
लेकिन शहर में नहीं, शहर में जब घर बनाते हैं करोड़ों रुपए लग जाते हैं, लाखों रुपए लग जाते हैं, सुविधा के लिए बनाते हैं, खास सुविधा होगी शहर में, लेकिन शहर में और गांव में क्या फ़र्क देखते हैं आप?
पता है ये तो गांव से भी बुरा है, अब तो गांव में भी सीवरेज की समस्या हो चुकी और अप्रूवल है, अब तो ये कॉलोनी अप्रूवल में आ चुकी। पहले तो घर नहीं थे, चलो ये था कि अप्रूवल नहीं है। पानी की और ये बिजली की तो मूलभूत सुविधाएं हैं, सरकार वादा भी करती, गांव में भी पहुंचाती है, तो ये कॉलोनियां हैं तो इसमें मेरे ख्याल से उनको इस चीज़ की तरफ ध्यान देना चाहिए, है ना।
हाँ जी, क्या कुछ कहेंगे, आपको भी परेशानी हो? आपका घर कौन सा है?
हमारा देवर है शामी यो सारा दिन बांस मारा जी, कोई बाहर नहीं निकलन के जमा कोई जी नहीं करता निकलन का, ना को बालक निकलन जी करता, ना को बड्डा निकलन जी करता, जमा भीतर ही रुक रहे हैं न्यू सोच ले है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा
इसका समाधान नहीं बताओ, मार तो बड़ा को नहीं आपे कर सको हो फिर।
जी।
और उसके सब क्या है कि कूड़े के ये लावे टैक्स मकाना का ये लावे, खाली प्लाटा का ये लावे, समाधान क्या है कभी को नहीं।
तो ये नेता वोट मांगने के लिए आते हैं तो उस समय कहते हैं आप?
आवे हैं सारे सौदे कह लिए, किरा का भी जाए भी आए, एमसी का भी जाए आए, सबका जाए आए।
चेयरपर्सन तो ये कहता है, चेयरपर्सन तो ये कहता है कि मैं क्या करूं, मैंने क्या करना है, आप ये तो सीवरेज है ही नहीं, बरसाती पानी है।
हाँ जी, अभी विधानसभा चुनाव आएगा तो जवाब मांगोगे आप?
और एक मिनट, हाँ जवाब मांगेंगे, शोर मांगेंगे। और दूसरी बात ये कहता है चेयरपर्सन जो खुद है वो तो वहाँ ऑफिस में बैठती ही नहीं, वो तो वो डॉक्टर बैठता है अपना, वो अपने पब्लिक ने बैक आया जाता है, नून की नून नून की नून। चेयरपर्सन जो है Jind का अपनी सीट पर कभी नहीं बैठती, अपनी मर्जी से आवा अपनी मर्जी से आवा, बराबर में कुर्सी गली रहती है, बैठी रहती है बस, वो बैठ जाते।
जी
है तो पब्लिक की क्या सुनेंगे, क्या देखें पब्लिक की?
हाँ जी,
जब अपनी ड्यूटी है नहीं वे जो उनकी होनी चाहिए वो नहीं निभा रहे, नहीं कर रहे, तो पब्लिक की क्या सुनेंगे?
जी,
मेरे को तो लगता नहीं कोई भी समाधान ऐसे ऐसे अफसर कुर्सियां बैठा रखे हैं वो कर सकते हैं, कोई समाधान नहीं हो रहा। हमारा समाधान ये है, अगर थोड़ी बहुत जो सुनाई कर ली, दो बार मीडिया आ ली है, कर ली तो ठीक है ना, यहाँ का हम ऐसा करांगे बिल्कुल ही गाला न पाड़ के न सीवरेजा न पाड़ के न ऐसा कर देंगे, यहाँ कोई वोट मांगने नहीं आएगा। ठीक।
हाँ जी।
मानी आए तो पहाड़ क्यों ही घेरे होंगे जहाँ से आए थे ये। कोई समाधान तो कोई नहीं हो रहा भाई, नो बता दे घर में पानी बढ़ रहा, गाला में पानी, बालक नहीं बाहर लकड़ सकते, जहाँ आवे थोड़ी देर खेलने इसका मैं पड़ जे हैं घर, फिर वाई बास है पानी लकड़ना जगह नहीं, के करा नो बताओ, इतनी समस्या हो रही है बहुत ज़्यादा।
तो साथियों आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉलोनी वासियों को लगातार परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सीवरेज व्यवस्था की आपको हालात दिखाई, लगभग हर जगह पर यही हालात है। आप आगे भी देखेंगे तो आगे भी सीवरेज लीक हो रहा है। अपने पैसों से ये लगातार पानी निकाल रहे हैं, लगातार जो बारिश का पानी है या कह सकते हैं कि जो सीवरेज का पानी यहाँ पर इकट्ठा होता है, अपने पैसों से ये पानी निकाल कर अपनी व्यवस्था यहाँ पर बना रहे हैं।
सारा बुरा हाल है, शहर के दिखा लो, ये सीवरेज का नहीं चलना
आप आप सीवरेज की हालात देख सकते हैं, यहाँ पर लीकेज यहाँ पर लगातार पानी की हो रही है और कह सकते हैं कि यहाँ पर किड्स प्ले स्कूल भी है, लगातार बच्चों का यहाँ पर आना जाना रहता है, जिससे परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। विधायक से मिले हैं, विधायक ने भी समस्या का समाधान नहीं करवाया है, प्रशासन से भी ये मिले हैं और चेयरमैन से मिले हैं। खासतौर पर चेयरमैन से इनकी शिकायत है कि जो मौके की चेयरमैन है अनुराधा सैनी, वो कुर्सी पर नहीं बैठती है, उनके परिवार के लोग काम काज देखते हैं। उनके हस्बैंड पर कहा कि इन्होंने उनके हस्बैंड काम देखते हैं। अब देखने वाली बात है कि जो नायब सैनी यहाँ पर मुख्यमंत्री बने हैं अब हरियाणा के, कितना गौर फरमाते हैं Jind की विजयनगर कॉलोनी पर, और जो हालात बने हुए कहीं ना कहीं समस्या काफ़ी लंबे समय से इन कॉलोनी वासियों को देखना पड़ रहा है। आप घर भी देख सकते हैं, यहाँ पर लाखों रुपए के घर यहाँ पर बने हुए हैं, करोड़ों रुपए बने हुए हैं, लेकिन जो व्यवस्था है गांव से भी बदतर व्यवस्था यहाँ पर शहर में आप देख सकते हैं। और जो सरकार दावा करती है कि हमने अट्ठावन सौ सत्तर गाँव में बिजली चौबीस घंटे पहुंचाने का काम किया है, इन कॉलोनी वासियों का कहना है कि यहाँ पर बिजली भी समय पर नहीं आती है, रात को जो जो लाइटें होनी चाहिए वो लाइट की अच्छे से व्यवस्था नहीं है। तो साथियों, आपको इस वीडियो पर क्या कुछ कहना है कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं। Jind से पंजाब केसरी के लिए मैं अमनदीप पिलानिया।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।